हेलो फ्रेंड्स, CivilStap के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अजय और आज मैं आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेके आया हूं। तो आशा करता हूं इस वीडियो को आप अंत तक देखेंगे और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जो भी हम नई वीडियोज़ डालते हैं उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। तो आज हम बात करने वाले हैं HP PGT Hindi की परीक्षा के बारे में। ये जो परीक्षा होती है लेक्चरर बनने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस परीक्षा में जब आप पास होंगे तभी लेक्चरर बन सकते हैं। तो इस परीक्षा में किस तरह का एग्ज़ाम पैटर्न है और सिलेबस क्या है उसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, पहले जो एग्ज़ाम पैटर्न था उसमें क्या था कि 65 मार्क्स का आपको सब्जेक्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस पूछे जाते थे। उसके बाद मतलब टोटल जो आपका होता था 85 मार्क्स का आपका पेपर होता था। पर इस बार सुनने में आया है कि गवर्नमेंट जो है नए रूल्स के हिसाब से ये पेपर लेगी और नए पैटर्न के हिसाब से क्या होगा कि हो सकता है कि इसमें 80 मार्क्स का सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर हो और बाकी 10 मार्क्स के आपके जीके और जीके जो इंटरनेशनल लेवल की जीके होगी। टोटल जो आपका 100 मार्क्स का उसमें पेपर होगा। तो अभी तक सरकार की तरफ से कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं की गई है, इसलिए हम इसके बारे में आपको अब हम क्लैरिटी से नहीं बता सकते। तो अगर आपको पुराने पैटर्न से भी पेपर आया तो उसमें क्या होगा कि आपको सिर्फ 85 मार्क्स का पेपर आएगा। अगर नए पैटर्न के हिसाब से पेपर आया तो वो किस प्रकार से होगा वो हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहले क्या होगा कि कंसर्न सब्जेक्ट क्वेश्चंस, इसमें क्या होगा कि आपको सब्जेक्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आएंगे, जो आपका विषय, हम हिंदी विषय के बारे में बात कर रहे हैं तो इसमें क्या होगा कि हिंदी से संबंधित आपको 80 मार्क्स के जो प्रश्न आएंगे और मतलब कि 80 क्वेश्चंस आएंगे जो कि एक एक नंबर के होंगे। तो 80 मार्क्स के आपको आपके हिंदी में से प्रश्न पूछे जाएंगे। दूसरा जीके ऑफ हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की जीके आपको आएगी जो कि होगी 10 नंबर की और इसमें क्या होगा कि 10 क्वेश्चंस होंगे, एक नंबर का एक क्वेश्चन। और GK India and world, international level और नेशनल लेवल की आपको इसमें क्या आएगी, जीके आएगी, जिसमें क्या होंगे 10 प्रश्न होंगे और 10 मार्क्स होंगे इसमें। और इसकी पूरी की पूरी समय अवधि कितनी है, 2 आवर्स, मतलब 2 घंटे की आपको इसमें समय अवधि मिलेगी। तो आपको 2 घंटों में ही क्या करना होगा, पूरे का पूरा एग्जाम खत्म करना होगा। और इसमें एक ध्यान देने वाली बात क्या है कि नेगेटिव मार्किंग इसमें जो होगी 1/4 मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग होगी। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आपने अपने एग्जाम को देना है। ठीक है, आगे हम बात करेंगे कि इस एग्जाम को देने से पहले अपने दिमाग में कौन-कौन सी बातें हमें ध्यान में रखनी है। जैसे कि इसमें क्या होगा कि ये जो परीक्षा होगी वो ऑफलाइन होगी। ठीक है, इसमें जो परीक्षा होगी वो ऑफलाइन होगी, मतलब ऑफलाइन परीक्षा होगी, कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, कंप्यूटराइज्ड इसमें क्या होगी, परीक्षा नहीं होगी। दूसरा क्या है, सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे आपको इसमें। और एग्जाम में कुल तीन सेक्शंस होंगे, आपको इसमें जो एग्जाम होगा वो तीन भागों में बांटा गया होगा। ठीक है, खंड एक, खंड दो, खंड तीन। उसके बाद क्या है, पेपर कुल 80 मार्क्स का। ठीक है, जैसे हमने अभी बात की कि 80 मार्क्स का इसमें क्या होगा, पूरे का पूरा पेपर होगा। ठीक है, परीक्षा के लिए दो घंटे की समय अवधि आपको मिलेगी। उसके बाद क्या है, प्रश्न पत्र दोनों भाषाओं में होंगे। ठीक है, कि जो पीजीटी की परीक्षा होती है वो जो उसमें प्रश्न पत्र आता है दोनों भाषाओं में होता है, पर नेचुरली ये जो हिंदी का पेपर है तो इसमें जो भाषा होगी वो हिंदी ही होगी। उसके बाद क्या है कि नकारात्मक अंकन होगा। ठीक है, वही नेगेटिव मार्किंग जिसको बोलते हैं, वन फोर्थ मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग होगी। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए आपने क्या करना है, एग्जाम को देना है। ठीक है दोस्तों, आगे हम बात करेंगे सिलेबस के बारे में। ये जो पीजीटी हिंदी की परीक्षा है उसमें सिलेबस किस प्रकार का होने वाला है, कौन-कौन से विषय आएंगे। ठीक है, जैसे कि मैंने बताया था कि तीन खंडों में ये जो पेपर है उसका विभाजन किया जाएगा। तो पहला खंड जो होगा वो आपका क्या होगा, जो पहला खंड है उसमें क्या होगा, उच्च माध्यमिक स्तर। ठीक है, उच्च माध्यमिक स्तर से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, जो आपने प्लस वन प्लस टू में पढ़ा था उसमें से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे कि अपठित गद्य, ठीक है, अपठित गद्य, गद्य को पढ़ने के बाद आपको कितना ज्ञान अर्जित हुआ, आप उस भाषा शैली को कितना समझे हैं, ये सब कुछ जानने के लिए वो आपसे प्रश्न पूछेंगे और आपको उन प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। ठीक है, ज्ञान अर्जन और अर्थ ग्रहण आधारित प्रश्न, कितना अर्थ ग्रहण किया और कितना आपको ज्ञान हुआ गद्यों को पढ़ने के बाद। ऐसे ही क्या होगा, अपठित गद्य, ठीक है, अपठित गद्य में क्या होगा, ज्ञान अर्थ ग्रहण आधारित प्रश्न। जैसे कि आपने क्या किया कि गद्य पढ़ा, वैसे ही पद्य के अर्थ ग्रहण जो आधारित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद क्या है, व्यवहारिक लेखन। व्यवहारिक लेखन में क्या आएगा, कार्यकारी लेखन। कार्यकारी लेखन में क्या होगा, जैसे औपचारिक पत्र, टिप्पणी, अनुस्मारक, अर्थ सरकारी पत्र, प्रेस विज्ञप्ति, परिपत्र, कार्यसूची, कार्यवृत्त और ये सारे के सारे टॉपिक से संबंधित आपको पत्रों में से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके बाद क्या है कि सवृत्त। सवृत्त किसको बोलते हैं, बायोडाटा। जब आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, किसी नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं, तो आपको क्या करना पड़ता है, अपना आवेदन देना पड़ता है। आवेदन में आप क्या करते हो, अपने बारे में लिखते हो, अपने बायोडाटा के बारे में लिखते हो, तो उससे संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। आवेदन पत्र लेखन की अपना बायोडाटा कैसे लिखा जाता है, स्वयं पत्र अपना कैसे लिखा जाता है। उसके बाद है शब्दकोश एवं साथ सहित कोश रचना एवं उपयोग पद्धति। शब्दकोश और साहित्य कोश, जो शब्दकोश होता है और साहित्य कोश होता है उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। शब्दकोश क्या होता है, इसकी रचना कैसे होती है, इसकी प्रयोग विधि क्या होती है। ऐसे ही साहित्य कोश क्या होता है, साहित्य कोश की आवश्यकता क्यों है, क्या होता है साहित्य कोश में, ये सारे के सारे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद क्या है, व्याकरण का सामान्य ज्ञान। व्याकरण का सामान्य ज्ञान में क्या होगा आपको, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि और शब्द युगम, वाक्यांश के लिए एक शब्द अनेक अर्थ शब्द। ठीक है, ये सारे के सारे जो विषय हैं आप पढ़ चुके हो, एक बार आपने इन सब के बारे में पढ़ा है, पर डिटेल्ड में आपको इसके बारे में पढ़ना होगा, तभी आपको इससे संबंधित ज्ञान होगा और आप प्रश्नों के उत्तर दे पाओगे। तो दोस्तों आगे क्या है, जन संचार माध्यम के लिए, ठीक है, जन संचार माध्यम से संबंधित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। जैसे कि इसमें क्या होगा कि जनसंचार के प्रमुख माध्यम और तत्संबंधी लेखन। ठीक है, इसमें आपसे क्या पूछा जाएगा, जैसे कि इसमें क्या है, कविता, ठीक है, नाटक, डायरी, रेडियो नाटक, विषय लेखन। ठीक है, कविता, कहानी, डायरी, रेडियो नाटक और क्या है इसमें आएगा, विषयक लेखन। देखिए दोस्तों ये क्या है, जनसंचार के माध्यम है। इससे हम क्या करते हैं, जो जन है मतलब लोगों से संचार करते हैं। कविता के माध्यम से कवि क्या कर रहा है, हमसे जनसंचार कर रहा है। कवि और ऐसे गद्य के माध्यम से जो क्या है कि लेखक हमसे क्या कर रहा है, जनसंचार कर रहा है। ठीक है, रेडियो नाटक, डायरी, ये सारे के सारे जनसंचार के माध्यम हैं। इनके बारे में आप जब विस्तृत पढ़ोगे तब आपको इसके बारे में पूर्ण ज्ञान होगा। उसके बाद क्या है, अंतरा भाग अंतरा भाग टू एवं आरोह भाग टू की पुस्तकों में से संकलित कविताओं पर काव्य सौंदर्य केंद्रित प्रश्न। ठीक है, ये जो किताब है कि अंतरा भाग टू और आरोह भाग टू, इसमें से आपको क्या कविता और काव्य विषयक लेखन आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, इन कविताओं को पढ़ के आपने क्या सीखा, उसका केंद्रीय भाव क्या है, क्या आप उस कविता के बारे में समझे हैं, ये सारे के सारे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। और दोस्तों अंतरा भाग टू एवं आरोह भाग टू पुस्तकों में से संकलित पद्य और गद्य, ठीक है, उसमें से पद्य और गद्य रचनाओं पर विषयक विषय विचार संवेदना और भाषा पर केंद्रित प्रश्न, ठीक है, गद्य पद्य इन सब से संबंधित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, तो इसको आपको डिटेल्ड में पढ़ना होगा। उसके बाद क्या है, अंतराल भाग टू, ठीक है, अंतराल भाग टू और वितान भाग टू, ठीक है, पुस्तकों में से संकलित रचनाओं पर विषय वस्तु एवं युग चेतना पर केंद्रित प्रश्न। ठीक है, अंतराल भाग टू, ये देखिए, ये जो अंतराल भाग टू है और वितान भाग टू पुस्तकों में से संकलित रचनाओं पर विषय वस्तु और युग चेतना पर केंद्रित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। आगे क्या है दोस्तों, खंड दो स्टार्ट हो जाएगा। खंड दो जो हो आपका होगा वो होगा स्नातक सत्र का। ठीक है, इसका स्तर जो होगा आपका वो स्नातक होगा। ठीक है, मतलब कि जो ग्रेजुएशन लेवल के प्रश्न इसमें से आपसे पूछे जाएंगे, उसमें क्या होंगे, उसके विषय कौन कौन से हैं, वो है हिंदी साहित्य का इतिहास। इसमें क्या होगा, हिंदी साहित्य का इतिहास होगा, लेखन की पद्धति और इतिहास लेखन। ठीक है, इसमें क्या आएगा, हिंदी इतिहास का लेखन पद्धति, इतिहास लेखन, इसके बारे में आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। और हिंदी साहित्य का आरंभ, ठीक है, हिंदी साहित्य का आरंभ कब हुआ, काल विभाजन, हिंदी साहित्य को कितने कालों में बांटा गया है, उसके बाद नामकरण, आदि काल के अध्ययन की प्रमुख समस्याएं कौन कौन सी हैं, भाषा और प्रमाणिकता से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आपको इन विषयों को भी विस्तृत पढ़ना होगा ताकि आप इनसे संबंधित जो प्रश्नों के उत्तर अच्छे से दे सको। उसके बाद है आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां। ठीक है, आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां कौन कौन सी हैं, रचनाकार और प्रमुख रचनाओं का परिचय। आदिकाल में कौन कौन से कवि हुए हैं, कौन कौन से रचनाकार हुए हैं, उनकी रचनाएं कौन कौन सी है, उनकी रचनाओं की विशेषताएं कौन कौन सी है, उसके बारे में आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे।
ऐसे ही भक्ति काल, भक्ति काल का उदय कब हुआ, विकास कैसे हुआ और दार्शनिक पृष्ठभूमि, ठीक है। इसमें से आपको क्या करना है, संत काव्य विशेषताएं, इसमें से हमें संत काव्य विशेषताएं पढ़नी है, जिसमें से प्रमुख कवि और रचनाएं, ठीक है दोस्तों। भक्ति काल आंदोलन का आपने क्या करना है, इसमें से प्रमुख कवि और उनकी रचनाओं के बारे में हमने पढ़ना है। भक्ति काल में कौन-कौन से कवि हुए हैं, उनकी रचनाएं कौन सी हुई हैं, उनकी रचनाओं की विशेषता, जो जो कवि हुए हैं, भक्त कवि हुए हैं, उन कवियों की क्या-क्या विशेषताएं थी, उनकी भाषा शैली कैसे थी, ये पूरे का पूरा ज्ञान आपको होना आवश्यक है, ठीक है। उसके बाद क्या है, सूफी काव्य, ठीक है। जैसे भक्ति काव्य हमने पढ़ा, वैसे क्या हमारे पास है, सूफी काव्य। सूफी काव्य में सूफी काव्य की विशेषताएं और प्रमुख कवि एवं रचनाएं। सूफी काव्य की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं, प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं उनकी, वही जो सूफी कवि कौन-कौन से हुए हैं उनकी विशेषताएं क्या हैं और उनकी जो रचनाएं उन्होंने लिखी उन रचनाओं की क्या-क्या विशेषताएं हैं, वो सबका सब आपको पढ़ना होगा। उसके बाद क्या है, राम भक्ति काव्य विशेषताएं, प्रमुख कवि एवं रचनाएं। जो राम भक्त थे, जो राम भक्त कवि हुए हैं, उनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं और काव्य विशेषताएं और रचनाओं को आपको डिटेल से पढ़ना होगा। राम कवि के बाद कृष्ण भक्ति काव्य, ठीक है। राम भक्ति काव्य के बाद हम क्या पढ़ेंगे, कृष्ण भक्ति काव्य। कृष्ण भक्ति काव्य में क्या पढ़ना है हमने, काव्य विशेषताएं और प्रमुख कवि एवं रचनाएं, ठीक है। उनकी काव्य विशेषताएं कौन-कौन सी थी और उनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी थी, किनकी, कृष्ण भक्ति काव्य की, ठीक है। जो कृष्ण भक्ति कवि हुए हैं उनकी रचनाएं और उनकी विशेषताओं के बारे में हमने पढ़ना है। उसके बाद रीतिकाल, ठीक है। रीतिकाल में क्या आएगा, रीतिबद्ध, रीति मुक्त काव्य की विशेषताएं, रचनाकार एवं रचनाओं का परिचय, ठीक है। और इसमें क्या है, हिंदी नवजागरण जो होगा भारतेंदु मंडल के साहित्यकार महाप्रसाद द्विवेदी और उनका युग, महाप्रसाद द्विवेदी जी और उनके युग के बारे में हमने क्या करना है, पढ़ना है। उसके बाद जो छायावाद के प्रमुख कवि एवं रचनाएं, छायावाद के प्रमुख कवि कौन-कौन से हुए हैं वो चीज और उनकी जो रचनाएं कौन-कौन सी हुई हैं वो चीज हमने क्या करनी है, यहाँ पे पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद क्या है, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता और समकालीन कविता। ध्यान से, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता और समकालीन कविता से संबंधित प्रश्नों को आपको ध्यान से पढ़ना होगा। इन विषयों को आपको ध्यान से पढ़ना होगा। दोस्तों ये सारे के सारे विषय बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, इनको ध्यान में रख के आपको अपने जो एग्जाम को तैयार करना है। ठीक है, आगे क्या है, हिंदी गद्य एवं उद्भव और विकास। गद्य का उद्भव कैसे हुआ, जन्म कैसे हुआ और उसका विकास कैसे हुआ। उसमें हम क्या पढ़ेंगे, उपन्यास का आरंभ और विकास। किसका, हिंदी गद्य में क्या पढ़ना हमने, हिंदी उपन्यास का आरंभ एवं विकास, प्रेमचंद्र पूर्व, ठीक है, उसके बाद प्रेमचंद युगीन, प्रेमचंदोत्तर और उपन्यास की प्रमुख प्रवृत्तियां, ये चीज हमने विस्तार से पढ़नी है। हिंदी निबंध का उद्भव, ठीक है, पहले हमने उपन्यास का क्या किया, हमने उपन्यास से संबंधित सारे के सारे विषय पढ़े। उसके बाद क्या है हमारे पास, हिंदी निबंध का उद्भव व विकास और इसकी प्रमुख निबंधकार, इनके जो प्रमुख निबंधकार कौन-कौन से हुए हैं वो चीज हमको पढ़नी है। हिंदी कहानी का आरंभ, विकास व प्रमुख कहानीकार, इनको भी हमने ध्यान से पढ़ना है कि हिंदी कहानी का आरंभ कब हुआ, विकास कैसे हुआ और इसके प्रमुख कवि कौन-कौन से, सॉरी इसमें से प्रमुख कहानीकार, कवि नहीं, हम इसमें कहानीकारों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, हिंदी नाटक का उद्भव, विकास और प्रमुख नाटककार, हिंदी नाटक का उद्भव, विकास एवं प्रमुख नाटककार हमने पढ़ने हैं। उसके बाद हिंदी गद्य की जो विधाएं हैं, आत्मकथा, जीवनी, संस्मरण, रेखाचित्र और रिपोर्ताज। ठीक है दोस्तों, ये जो विषय हैं हमको सारे के सारे विस्तृत रूप से पढ़ने हैं। उसके बाद है काव्यशास्त्र। काव्यशास्त्र में हम क्या पढ़ेंगे, शब्द शक्ति, जो शब्द शक्ति काव्य की जो शब्द शक्ति है उसमें अभिधा, लक्षणा और व्यंजना रूप, कि अभिधा रूप कौन सा होता है, लक्षणा रूप कौन सा होता है और व्यंजना रूप क्या होता है और इसकी विशेषताएं क्या क्या हैं। उसके बाद है अलंकार। अलंकार, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण ये जो टॉपिक है और आपको हर एक परीक्षाओं में ये टॉपिक देखने को मिलता है। ठीक है, इसलिए इसको आपको बड़े ही ध्यान से और पूरी की पूरी डिटेल्ड में इसको पढ़ना है। इसमें क्या होगा, आपको यमक अलंकार आपको पढ़ने हैं, श्लेष अलंकार, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार और अतिशयोक्ति अलंकार, संदेह, भ्रांतितान और दृष्टांत, ये सारे के सारे अलंकार। ठीक है, उदाहरण, ये भी क्या है, एक अलंकार है। व्यतिरेक, प्रतीप, विरोधाभास, असंगति, विभावना, अनयोक्ति, वक्रोक्ति, ठीक है, अर्थांतरन्यास, और इसमें देखिए व्याज स्तुति और क्या है इसमें मानवीकरण। ये सारे के सारे अलंकार हैं और इन अलंकारों को आपको पढ़ना है। उसके बाद दोस्तों जो हमारे पास है छंद, ठीक है, छंद विधा में हमें कौन-कौन से विषय जो पढ़ने हैं, छंद विधा के कौन-कौन से विषय बहुत महत्वपूर्ण है, जो जिनसे संबंधित प्रश्न हमसे पूछे जाएंगे, जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि दोहा, ठीक है, इसमें क्या पूछा जाएगा, दोहा, चौपाई, सोरठा, रोड़ा, उल्लाला, गीतिका, हरि गीतिका, कविता सवैया, छपरा, छपय, कुंडलिया, ठीक है, मंदाक्रांता, वंशस्थ, वसंत तालिका, मालिनी, द्रुत विलंबित और बरवै। ये सारे के सारे छंद के जो प्रकार हैं वो हमें पढ़ने होंगे। उसके बाद है काव्य गुण। काव्य गुण में माधुर्य, ओज और प्रसाद। ये जो काव्य के गुण होते हैं, माधुर्य गुण कौन सा होता है, प्रसाद गुण कौन सा होता है और इसमें ओज गुण क्या होता है, ये सारे के सारे गुणों को हमने पढ़ना है। उसके बाद है काव्य रस। काव्य रस क्या होता है, जो कविता पढ़ने से रस की प्राप्ति होती है उसे काव्य रस कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि रस का स्वरूप क्या होता है, रसावयव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव, विभिन्न रसों के लक्षण और उदाहरण, ठीक है। विभिन्न लक्ष्य जो रसों के लक्षण हैं और उदाहरण, इनको हमने क्या करना है, डिटेल से पढ़ना है। उसके बाद है अन्य, इसमें क्या आएगा, बिंब, प्रतीक, मिथक और फैंटेसी, ठीक है। ये जो विषय है वो है खंड दो के विषय। अब हम बात करेंगे खंड तीन की। जो खंड तीन होगा वो आपका होगा पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का। उसमें जो आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे वो होंगे आपके एमए के पाठ्यक्रम से पूछे गए प्रश्न, ठीक है। थोड़ा सा इसमें जो क्वेश्चन के लेवल है, जो प्रश्नों का जो स्तर है, थोड़ा सा इसमें जो डिफिकल्ट कर दिया जाता है, थोड़ा कठिन कर दिया जाता है, क्योंकि सामान्य सी बात है जब आपसे पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के प्रश्न पूछे जाएंगे तो उनका लेवल भी क्या होगा, मास्टरी लेवल होगा। पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद आप क्या बन जा, आपकी विषय में मास्टरी हो गई है, आप मास्टर बन जाते हो उस विषय के, तो प्रश्नों का स्तर भी मास्टर लेवल का होगा, ठीक है दोस्तों। तो थोड़ा सा इसमें कठिन प्रश्नों को देखने को आपको मिलेंगे, ठीक है। इसमें क्या होंगे, खंड तीन जो स्नातकोत्तर स्तर है, ठीक है, और काव्य के लक्षण, काव्य से प्रयोजन और काव्य के हेतु। ठीक है, ये जो टॉपिक्स हैं। और उसके बाद है रस निष्पत्ति, साधारणीकरण और ध्वनि सिद्धांत। ठीक है, इसमें क्या होगा कि इन विषयों को आपको कवर करना है। उसके बाद अरस्तु का अनुकरण सिद्धांत व लोजांस का उदात्त तत्व। ठीक है दोस्तों, ये जो विषय थे आपको इनसे संबंधित प्रश्न जो आपको पीजीटी हिंदी की परीक्षा में आएंगे, तो इस सिलेबस को ध्यान में रखते हुए आपको पीजीटी की परीक्षा की तैयारी करनी है। तो मैं आशा करता हूं ये वीडियो आपकी तैयारी में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। ऐसी वीडियोस हम और अपलोड करें, इसके लिए आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।